वालेकुम। आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel my kitchen my dish में और मैं हूं शगुफ्ता। आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए बिल्कुल यूनिक और बिल्कुल brand new recipe restaurant style roasted chicken की। तो ये देख लीजिए चिकन बन के तैयार है। इस रेसिपी को आप ट्राई करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं मैंने क्या क्या किया है इसके अंदर। मैंने ले लिया एक पूरा चिकन, कटवा कर बूचर से बिल्कुल साफ़ करा लिया है, अंदर से उसके पेट की केविटी साफ़ करा ली है और अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है और उसे टॉवल से पोंछ के सुखा दिया है। उसके ऊपर मैं लगाऊंगी ये कट्स, सीने के ऊपर ये ऐसे कट्स लगाऊंगी और इसके थाइस पर भी कट्स लगाऊंगी। तो ये देखिए कट्स मैंने लगा लिए, जैसा कि मैंने मुर्ग मुसल्लम और पहले बहुत सारे होल चिकन के अंदर आपको कट्स लगाते हुए दिखाया है, बिल्कुल वैसे ही। तो ये देखिए कट्स लग गए और बड़ा खूबसूरत सा डिज़ाइन दिखाई देने लगा सीने पर। अब इसका मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने ले लिया एक मिक्सिंग बोल और इसके अंदर मैं डालूंगी चार टेबलस्पून घर की जमाई हुई ताज़ी दही, जिसमें से पानी निकल चुका है। तो चार टेबलस्पून दही मैंने ले ली। अब इसके अंदर और दूसरे मसाले मिलाएंगे। इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले, हल्दी आधा चम्मच, नमक स्वादानुसार, मैंने एक चाय का चम्मच नमक डाला, एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च कुटी हुई। ये फ्लेक्स नहीं है लेकिन मोटी कुटी हुई लाल मिर्च है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये बुश का रेड ऑरेंज कलर है, ये फूड कलर है, ये मुझे बहुत पसंद है, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप ना डालें। मैंने एक पिंच कलर इसके अंदर यूज़ किया है, इससे मेरे मुझे देखने में वो बहुत अच्छा लगता है। एक नींबू का रस निचोड़ देंगे इसके अंदर, काला नमक आधा चाय का चम्मच, काला नमक पाउडर फॉर्म में है और इसकी जगह आप चाहें तो चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। पूरा मसाला मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से जब तक कि पूरा मसाला और कलर और दही सब मिक्स हो जाए। फिर इसके अंदर ऐड करेंगे हम दो टेबल स्पून ऑयल। जब इस मसाले में ऑयल मिलाते हैं और उससे हम चिकन को मैरिनेट करते हैं और जब उसे रोस्ट करते हैं तो उसका टेक्सचर और उसका टेस्ट सब कुछ बहुत अच्छा होता है और बहुत जूसी सा चिकन होता है। अब ये चिकन को लेंगे और इसके अंदर मसाला पूरा अच्छी तरीके से लगाएंगे। सबसे पहले तो पेट के केविटी के अंदर मसाले को अच्छी तरीके से लगा देंगे, सब तरफ चारों तरफ अच्छी तरीके से ऐसे ऐसे करके लगा देंगे। उसके बाद बाहर पूरे में लगाएंगे और इस तरीके से मसाला लगाएंगे कि सारे कट्स के अंदर मसाला चला जाए। चम्मच से डाल सकते हैं ऐसे करके, उंगलियों से चाहे तो यूज़ करते हुए उंगलियों से कर सकते हैं ऐसे।
इस चिकन को आप बनाइएगा ज़रूर, बहुत टेस्टी बनती है। मसाला लग गया, इसे आज एक घंटे के लिए हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में। और इतनी देर काफ़ी है इसे मैरिनेशन के लिए। तो ये मैरिनेट मैरिनेट होकर आ गई है तो अब हम इसे, आज हम इसे बनाने जा रहे हैं ओवन में। तो सबसे पहले इसके पैरों को दोनों को पकड़ के एक मोटे धागे से बांध देंगे, ऐसे एक के ऊपर एक चढ़ा के, और सीने का पीस पैरों के नीचे डाल देंगे। और ये आ गई मेरी ओवन की रोटेसरी स्टिक। अब इस रोटेसरी स्टिक के ऊपर इस चिकन को हम अच्छी तरीके से फिक्स कर देंगे, ऐसे गर्दन की साइड से डाल के इसे पैरों की साइड निकाल के वहाँ पर इसे हम अच्छी तरीके से फिक्स करेंगे। इसके दोनों आ, वो डबल नाइफ जो आती है रोटेसरी के साथ में उसके अंदर डाल के थोड़ा सा यहाँ पे मेहनत करनी पड़ेगी। बहरहाल थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन ये चिकन बहुत टेस्टी होता है। जब किसी के सामने आप इसे खाने के लिए ले जाते हैं तो देखते ही उसको तो बहुत मज़ा आ जाता है, देखकर ही मज़ा आ जाता है। अब इस रोटेसरी के इस सिस्टम को इसके अंदर खोस देंगे, हाँ दोनों साइड से खोसेंगे ऐसे ऐसे गोश्त के अंदर घुस जाए दोनों तलवारें उसके। तलवार के ऊपर मैंने फिट कर दिया है उसे, डबल तलवार है वो। राजा महाराजा के यहाँ देखने मिलती थी। अभी तो अपन सब राजा महाराजा हैं, आप भी राजा महाराजा हो, सारी दुनिया अपने अपने घर की महाराजा महारानी है। तो महाराजा का खाना खाएं, बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से घर में बनाएं और कोई बहुत ज़्यादा उसके लिए खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं। और महाराजा के जैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं। ये पॉइंट जो है ये रोटेसरी के अंदर चला जाएगा, ये फिक्स हो गया। अभी दूसरी तरफ से भी ये दूसरी वाली तलवार को लगा देंगे। संभाले हाथ, मेरा हाथ बच गया, नहीं तो लगता था घुस जाता था चिकन के बजाय मेरे ही हाथ में। इसे भी फंसा दिया इसके अंदर, गोश्त के अंदर खोस दिया उन डबल तलवार को, और उसको भी उसको भी स्क्रू से टाइट कर देंगे। ये ऐसे पूरा टाइट हो गया। ये रोटेसरी स्टिक के ऊपर चिकन पूरी अच्छी तरीके से फिक्स हो गई है। अब देखिए ये गर्दन जो है ऐसे लटक रही है, तो इसे मैं यहाँ से काट दूंगी। एक्चुअली मुझे ये पहले ही काट देना चाहिए था, बहरहाल अब मैंने इसे काट लिया है और इसको मैं डाल दूंगी पेट की केविटी के अंदर, ये वहीं पे पक जाएगा ऐसे। तो ये बिल्कुल अच्छी तरीके से फिक्स हो चुका है। अब इसे हम डाल डाल देंगे ओवन की रोटेसरी के अंदर। और लेकिन इससे पहले हम इस, इसके सीने को उसके दोनों लेग्स के बीच में नीचे डाल देंगे और उस पीस को हम नीचे वाले पीस से फिक्स कर देंगे ऐसे टूथपिक लगा के। तो क्या है, उससे वो फैलेगा नहीं, बहुत अच्छी तरीके से पकेगी। दो टूथपिक लगाकर हमने इस पीस को यहाँ पर एडजस्ट कर दिया है, फिक्स कर दिया है। तो ये रोटेसरी के ऊपर चिकन एकदम मजबूती से फिक्स हो गई है। इसमें जो मसाले वगैरह गिरे हुए हैं वो सारे मसाले भी जो हैं सब उठाकर लगा देंगे इसके ऊपर। ये सब कंप्लीट हो गया। ओवन को मैंने प्री हीट नहीं किया है क्योंकि जब इस रोटिसरी को उसमें डालने जाते हैं तो हाथ जलने का चांस रहता है, इसलिए। तो देखिए अब रोटिसरी मोड के ऊपर मैंने इस स्टिक को फिक्स किया, रोटिसरी मोड ऑन कर दिया है और मैंने चिकन को एक घंटे का टाइमर लगा दिया है पकने के लिए। बीच बीच में आपको दिखाती जाऊंगी कि इसकी क्या पोजीशन है। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है पकते हुए और अब इसमें से मसाला टपकना बंद हो गया है और इसमें से अब जो टपक रहा है वो सिर्फ ऑयल है जो हमने मसाले में मिक्स किया था। तो वो मसा वो चिकन जब ऐसे ऐसे घूमती है तो वो ऑयल मसाला सब चिकन के अंदर अब्जॉर्ब हो जाता है। इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे, आप चाहें तो मक्खन डाल सकते हैं, और ये पकती जाएगी और पकते पकते वो घी जमा हुआ जो है वो पिघल पिघल के पूरे चिकन में भी लिपटेगा, थोड़ा बाहर भी टपकेगा, वो बाद में आप निकाल सकते हैं। नीचे की डिप ट्रे में टपक रहा है वो घी, उस घी को भी आप ऊपर से बाद में सर्विंग के टाइम पे निकाल सकते हैं। ये 50 मिनट कंप्लीट हो गए हैं, ये 50 मिनट की पोजीशन है। तो ये 50 मिनट की पोजीशन में देखिए अब ब्राउन ब्राउन स्पॉट्स दिखाई देना शुरू हो गए हैं और घी उसका जो है गोश्त में ऑब्जर्व हो रहा है और गोश्त के बीच में से हड्डियाँ दिखाई देना शुरू हो गई हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि गोश्त गल रहा है, गल चुका है और हड्डियाँ दिखाई देना शुरू हो गई हैं। और ये देखिए घी में नहा रहा है वो, एकदम juicy सा रोस्टेड चिकन बहुत अच्छे से रोस्ट हो रहा है और पूरा किचन उसके अरोमा से भर गया है। और वो जो शाइनिंग दिखाई दे रही है घी की, उसको देख के ही एकदम टेम्पटिंग हो रहा है। मुझे भी बहुत टेम्पटिंग लग रहा है उसको, उसको देखना। अब ये देखिए 60 मिनट्स कंप्लीट हो गए हैं और पूरा एक घंटा कंप्लीट हो गया। मैंने रोटिसरी को ऑफ कर दिया है। अब मैं इसे यहाँ से निकाल लूँगी, रिमूव कर दूँगी और मैं निकाल कर इसे सर्विंग प्लेट में लगाऊंगी। ये देखिए रोटिसरी के ऊपर कैसा अच्छे से फिक्स है। अब मैं रोटिसरी को खोल के इसमें से निकाल दूंगी, रिमूव कर दूंगी। इसके स्क्रू को खोलेंगे, ज़रा गर्म है स्क्रू।
स्क्रू को खोलते टाइम पे ज़रा ध्यान रखें, अगर गर्म हो तो किसी चीज़ से पकड़ के करें या फिर थोड़ा ठंडा होने का वेट कर लें। और बस इस तरीके से इस रोटेसरी को मैंने दोनों साइड से वो तलवारें निकाल दी और इसे बाहर निकाल लिया। और देखिए मसाला कैसे लगा हुआ है, उसको भिगो दिया है धोकर साफ़ करने के लिए। तो अब ये हमारी चिकन तैयार हो गई। मैं आपको दिखाऊंगी कि वो कितनी गली है। चम्मच की मदद से मैं इसे तोड़ूंगी और अगर चिकन अच्छी गल जाती है तो चम्मच से टूट जाती है। और ये देखिए चम्मच से बड़ी आसानी से टूट गई। चिकन को गलना ज़रूरी है, अंदर तक पक जाना ज़रूरी है, इसलिए इसे पकाने में जल्दी ना करें। मैंने इसे 250 डिग्री के ऊपर एक घंटे तक पकाया है। इसे सर्व करने जा रही हूँ मैं ग्रीन सैलेड और नींबू के वेजेस से। नींबू को मैंने इसके ऊपर निचोड़ भी दिया है, साथ में मैं और नींबू दूंगी। और ये देखिए थोड़ा सा और मैं चिकन को आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई है और एकदम जूसी। तंदूरी अगर रेस्टोरेंट से लेते हैं तो बहुत सूखी सूखी सी आती है, ये एकदम जूसी तंदूरी या रोस्टेड चिकन और ज़बरदस्त खुशबू और ज़बरदस्त टेस्ट। आप इस चिकन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Take a very good care of yourself and your family. Bye.